अस्सलाम वालेकुम। आज का topic eye functions and question is how we see. इस क्वेश्चन का आंसर हम देखेंगे आज कि हम कैसे देखते हैं। Let's see. Lights from objects enter eye. किसी भी ऑब्जेक्ट से लाइट रेज होती हैं, आंख के अंदर इंटर होती हैं। जैसे ही आंख के अंदर लाइट इंटर होती हैं वो रिफ्रैक्टेड होती हैं, मीन बेंड हो जाती हैं। जैसे जैसे वो पास आउट होती हैं cornea, aqueous humour, lens and vitreous humour. इसे हम ग्राफिकली देख लेते हैं। सपोज यहाँ पर कोई ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है, उस ऑब्जेक्ट से लाइट रेज होंगी, वो पास आउट होंगी कॉर्निया से, then aqueous humour, pupil, lens, vitreous humour और फाइनली जाकर वो फॉल होंगी रेटिना के ऊपर और उस ऑब्जेक्ट का इमेज जो है वो रेटिना के ऊपर बनेगा। हम किस तरह से विजुलाइज कर पाते हैं कि इमेज क्या है? एक्चुअली क्या होता है कि रेटिना के ऊपर दो स्पेसिफिक टाइप के सेल्स होते हैं, एक रोड्स और दूसरा कोन सेल्स, और ये नर्व इम्पल्स जनरेट करते हैं। यहाँ से नर्व इम्पल्स ऑप्टिक नर्व के थ्रू ब्रेन के पास चली जाती है और फिर ब्रेन उस विजन की सेंसेशन करता है, महसूस करता है कि इमेज क्या है। एक्चुअली ब्रेन का जो सेरिब्रम पार्ट होता है, विजन के मैसेज उसके पास जाते हैं और वो ही विजुलाइज करता है। मज़ीद हम देखते हैं रोड सेल्स के बारे में। Rod cells contain pigments called rhodopsins. Rod cells के पास कलरफुल मालिक्यूल्स रोडोप्सिन्स होते हैं। जब इनके ऊपर लाइट फॉल होती है तो ये ब्रेक हो जाते हैं। इनके ब्रेक होने से एक्चुअली नर्व इम्पल्स जनरेट होता है जो इमेज बनाने में हेल्प आउट करता है, जो ब्रेन को पैगाम पहुंचाता है कि आईज क्या देख रही है। ये ब्रेक होते रहते हैं, होते रहते हैं। जैसे ही लाइट ऑफ होती है तो क्या होता है कि ये दोबारा से ज्वाइंट होते हैं और दोबारा कन्वर्ट हो जाते हैं रोडोप्सिन के अंदर। और रोडोप्सिन्स की केमिकल कंपोजिशन में विटामिन ए यूज़ होता है। जब विटामिन ए की डेफिशिएंसी होती है तो फिर उस शख्स के अंदर रोडोप्सिन नहीं होता। रोडोप्सिन नहीं होता तो नर्व इम्पल्स जनरेट नहीं होते डिम लाइट के अंदर। तो ऐसे शख्स को जो नाइट विजन है वो पुअर हो जाती है, वो रात के वक्त देख नहीं पाता, अंधेरापन होता है उसे। इस प्रॉब्लम को, इस डिजीज़ को कहा जाता है नाइट ब्लाइंडनेस। सेकंड सेल जो है कोन्स, उसके पास जो पिगमेंट होता है आयोडोप्सिन, और कोन सेल्स की थ्री मेन टाइप्स हैं और हर टाइप्स के अंदर एक स्पेसिफिक आयोडोप्सिन होता है जो एक प्राइमरी कलर को, एक स्पेसिफिक प्राइमरी कलर को रिकॉग्नाइज करता है। वो प्राइमरी कलर है ब्लू, ग्रीन एंड रेड, और इनके मिक्सचर को देखता है और इनके दरमियान डिफ्रेंशिएट करता है। सम टाइम अगर cone cells not working well तो ऐसे शख्स को डिफ़िकल्टी होती है कलर्स को रिकॉग्नाइज करने में।
और ऐसा शख्स इस काबिल भी नहीं होता कि कलर के दरमियान वो फ़र्क कर सके, क्योंकि उसके कौन सेल जो हैं, जो फ़र्क करने वाले सेल्स होते हैं, वो डिस्टर्ब हो चुके हैं। तो ऐसा शख्स को कलर्स का एक मिक्सचर सा नज़र आता है, वो डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाता कौन सा कलर है। सपोज़ अगर उसका ग्रीन कलर के कौन सेल्स डैमेज हो चुके हैं, वो शख्स ग्रीन कलर को नहीं देख पाएगा, वो ग्रीन कलर को एज ए ब्लैक देखेगा। और इस डिजीज़ के लिए जो स्पेसिफिक वर्ड यूज़ किया जाता है, टर्म यूज़ की जाती है, वो है कलर ब्लाइंडनेस। और ये एक जेनेटिक प्रॉब्लम्स हैं, जीन्स के ख़राब होने की वजह से होते हैं और ये नस्ल दर नस्ल चलते भी रहते हैं। तो ये था आज का टॉपिक, हाउ वी सी, हम किस तरह से देख पाते हैं, वो आज हमने देखा। नेक्स्ट टॉपिक आई डिसऑर्डर, बाकी हम देखेंगे नेक्स्ट। अल्लाह हाफिज़।